पढ़ाई कर। चल अभी मैं जो भी बोलूंगा उसका ऑपोजिट जवाब देना, ठीक है? गुड, कम, अगली,
बैड, गो, पिछली,
shut up, shut up,
keep talking, keep talking,
oh God,
oh devil, इंटेलिजेंट, बोलता रहा।
बेवकूफ, चुप कर, देख मैंने सिर्फ एक सवाल पूछा था।
अरे मैंने सिर्फ जवाब दिया था।
देखो, तुम्हारी उड़ान से दिक्कत तो बहुत लोगों को होगी, पर सच कहूं, पंख देता भी वो उसे है जो उड़ने के काबिल हो।
जीने की ख्वाहिश ना मरने का खौफ।
The number you are calling is currently switched off.
Hi guys, welcome back to my channel. Friends, कैसे हैं आप सब? तो गाइस ये है मेकअप लुक और ये है वैलेंटाइंस डे का मेकअप लुक, जो कि आप सबको पता है कि वैलेंटाइंस डे आने वाला है और उसके डेज तो स्टार्ट हो ही गए हैं। तो गाइज़ ये मेकअप लुक ऐसा है जो मैरिड भी कर सकते हैं, अनमैरिड भी कर सकती हैं और कोई भी कर सकता है इस मेकअप लुक को। बहुत सिंपल एंड बहुत ईजी है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं ये लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है। तो let's get started. तो सबसे पहले मैं यहाँ करने वाली हूँ टोनिंग। तो टोनिंग के लिए मैंने यहाँ पे हमेशा की तरह अस्फा हलाल का फेस टोनर लिया है। हाइड्रेटिंग टोनर है, बहुत ही अच्छा, बहुत कमाल का है। इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लॉरियल पेरिस का ये है एक, इसको टोनर की तरह भी आप यूज़ कर सकते हो। ये एसेंस है, बिल्कुल पानी की तरह है और लेकिन बहुत ही कमाल का एसेंस है गाइस। मैंने इसको यूज़ करना स्टार्ट किया और अमेजिंग रिजल्ट हैं इसके। मैं इसका रिव्यू आप लोगों को बहुत जल्द दूंगी क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। ठीक है, इसको आप ऐसे पैट पैट करके लगा लेंगे, डैप डैप करके। और उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मामा अर्थ का ये है न्यूली लॉन्च। जी हाँ गाइज़, ये न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है और ये मामा अर्थ का फेशियल सीरम है और ये इसमें जिंजर एक्सट्रैक्ट भी है जो कि आपके जो एक्ने वगैरह है उसके मार्क्स को रिमूव करेगा और आपकी स्किन को क्लियर बनाएगा, ग्लोइंग बनाएगा। गाइज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये फेशियल सीरम, बहुत बहुत अच्छा है। अच्छा, मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ पॉन्ड्स का लाइट सुपर मॉइस्चराइज़र जेल है ये, ठीक है, जेल बेस है। और इससे पहले मैं यूज़ करती थी वो था लाइट मॉइस्चराइज़र, ये सुपर लाइट मॉइस्चराइज़र जेल में है। गाइस अमेजिंग प्रोडक्ट है, अमेजिंग पॉन्ड्स का बहुत अच्छे प्रोडक्ट है ये गाइस मॉइस्चराइज़र। आप मेरे फेस पे ग्लो देख रहे हो ना, अमेजिंग। अच्छा, अब मैं यहाँ पे प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। तो प्राइमर के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये इनसाइट का प्रो मिनिमाइज प्राइमर है। प्राइमर बहुत ज़्यादा अच्छा है, आपके जो ओपन पोर्स हैं उसको मिनिमाइज़ कर देता है, क्लोज़ कर देता है, जो आपका फाउंडेशन बहुत अच्छे से स्मूथली आता है, आपका जो टेक्सचर होता है फाउंडेशन का। तो प्राइमर काफ़ी अच्छा है, रिव्यू दे दिया है। अच्छा, अब मैं यहाँ पे लिप बाम लगा रही हूँ। लिप बाम के लिए मैंने ये लिया है बायोटिक का बायो फ्रूट लिप बाम है, जो कि आपके लिप्स को टिंटेड टिंटेड भी करता है और थोड़ा सा वाइटनिंग भी करता है अगर आप डेली यूज़ करते हो तो, ठीक है। तो गाइज़ इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ बीबी क्रीम और ये है फेयर एंड लवली की बीबी क्रीम है। मैं नॉर्मल क्रीम यूज़ नहीं करती हूँ इसकी, मैं बीबी क्रीम यूज़ कर रही हूँ। बीबी क्रीम काफ़ी अच्छी है इसकी। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने इसके साथ मिलाया है पर्ल का इल्यूमिनेटर मिलाया है यहाँ पे, ठीक है। तो दोनों चीज़ें मिलाई हैं। इल्यूमिनेटर इसलिए मिलाया है क्योंकि ये जो हमारा मेकअप है ये डुई सा मुझे दिखाना है, क्योंकि ये वैलेंटाइंस डे मेकअप है, थोड़ा ग्लोई वाला मेकअप ज़्यादा अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने इसमें ये मिला के लगाया है। और अभी मैं यहाँ पे इसको डॉट डॉट करके पूरे फेस पे लगा लूँगी और एक डैब ब्यूटी ब्लेंडर के साथ इसको ब्लेंड कर दूँगी, ठीक है। ब्लेंडिंग करने दी है आपको और ब्यूटी ब्लेंडर को डैप रखना है। इसके बाद मैं इसको ब्लेंड करूँगी। ब्लेंडिंग आपको बहुत अच्छे से करनी है, आप चाहो तो हाथों की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हो, बीबी क्रीम है, बट मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ कि जो भी ब्लेंडर हो, ब्यूटी ब्लेंडर, वो उससे मैं प्रेफर ज़्यादा करती हूँ, ठीक है। ब्लेंड कर दिया है और अच्छे से ब्लेंड कर देंगे इसको, काफ़ी अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। और आप फेस पे देख सकते हो कि कितना अच्छा कवरेज दिया है इस बीबी क्रीम ने। मुझे काफ़ी अच्छी लगी ये क्रीम का, इस अमेजिंग क्रीम है, यूज़ ज़रूर कीजिएगा अगर नहीं किया तो, ठीक है। इसको ब्लेंड कर लूँगी पूरे फेस पे। इसके बाद मैं पाउडर सेटिंग कर रही हूँ। पाउडर सेटिंग के लिए मैंने यहाँ पे Asfa Halal का ये कॉम्पैक्ट लिया है। फ़िलहाल मेरा टूट गया है, पता नहीं कैसे टूटा है, मैंने बस दो से तीन बार ही यूज़ किया है और मेरा ये टूट गया। बाकी कॉम्पैक्ट काफ़ी अच्छा है, रिव्यू नहीं दिया है। अब सोच रही हूँ ये टूटा हुआ है, रिव्यू दूँ कि नहीं दूँ या दूसरा मंगा के रिव्यू दूँ, देखती हूँ, जो भी करना है करूँगी। बट मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ, ये जो कॉम्पैक्ट है काफ़ी अच्छा है। पूरे फेस को मैंने अच्छे से सेट कर लिया है अपने पाउडर सेटिंग से, ठीक है। और इसके बाद अब मैं यहाँ पे अपने आईब्रो को फिल कर रही हूँ। तो यहाँ पे फिल करने के लिए मैंने यहाँ पे कोई भी पैलेट यूज़ नहीं की है, मैंने सिर्फ ये अपना आई शेडो का पैलेट ही लिया है, जिसमें से मेरा जो शेड है वो मैंने थोड़ा सा ब्लैक या थोड़ा सा ग्रे से थोड़ा डार्क होता है ना, वो चीज़ मैंने यहाँ पे यूज़ किया कलर के लिए, क्योंकि मेरी ब्राउन एकदम नहीं है आईब्रोज, ठीक है। इसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ये ये यूज़ कर रही हूँ मैं हाइलाइटर के लिए एन वाई बे का ब्लिंकिंग वाला जो आई शेडो है ना, जो सिंगल वाले आई शेडो हैं वो यूज़ कर रही हूँ। इससे मैं अपने ब्राउ बोन को हाईलाइट कर लूँगी और अपनी इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर लूँगी सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है। इसके बाद मैं इस कलर को पिक कर रही हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं एक सिंगल कलर के साथ ही यहाँ पे आज पूरा I look करने वाली हूँ, ठीक है। इस कलर को पिक करने के बाद मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी अपने आउटर कॉर्नर पे, आउटर we पे और अपने इनर कॉर्नर पे ब्लेंड करूँगी, जो कि मैं भी दिखाऊंगी आपको। ब्लेंडिंग में आपको बहुत अच्छा टाइम देना है गाइस, क्योंकि ब्लेंडिंग जितने अच्छे से आप कर लेंगे ना गाइस उतना ही अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि ये जो आई मेकअप लुक कर रही हूँ ना मैं, ये सिर्फ आप देख सकते हो कितना डिफरेंट है। मैंने आउटर कॉर्नर पे किया है, आउटर we पे किया है और इनर कॉर्नर पे आप देख सकते हो ऊपर गया है जहाँ पे क्रीज लाइन होती है वहाँ पे, बस यहीं पे आपको ब्लेंड करना है, कहीं नहीं करना है। इसके बाद मैंने यहाँ पे फिर से एन वाई बे का ब्लिंकिंग ये जो आई शेडो है वो लूँगी मैं, और इसको ये हाईलाइटर है तो इसको मैं अपने जहाँ पे मैंने यहाँ जो कलर नहीं लगाया ना ये पर्पल वाला, वहाँ पे मैं जो बीच में जो छोड़ दिया है वहाँ पे मैं हाईलाइट कर लूँगी इसको अच्छे से, ठीक है। पूरे अपने फिंगर से कर लीजिए या फिर ब्रश की हेल्प से कर लीजिए, बस ये हाइलाइटर लगा लेंगे यहाँ पर। इसके बाद हम फिर से उसी कलर को पिक करेंगे और हल्का हल्का सा ब्लेंड कर देंगे दोनों तरफ जहाँ पे हमने इस कलर को लगाया है, ठीक है। इसके बाद मैं काजल लगा रही हूँ, तो काजल के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है फेसेस कनाडा का काजल है गाइस, और मैं सिर्फ अपनी जो हमारी लैशेज़ होती है ना वहाँ पे लगा रही हूँ, सिर्फ वहीं लगा रही हूँ मैं, वो आपको ऊपर नहीं लगाना है, ठीक है। लैशेज़ के पास ही लगाइएगा, बहुत आराम से लगाइएगा इस काजल को, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक ब्रश लेंगे, फ्लैट ब्रश है, उससे मैं ब्लेंड कर रही हूँ उस काजल को, ठीक है। उस काजल को ही आपको ब्लेंड करना है, बहुत हल्का सा ब्लेंड करना है, मतलब ऊपर तक लेके मत आइएगा उसको, क्योंकि जब ब्लेंड करेंगे ना तो अलग से ही आप स्मोकी आई लुक आ जाएगा आपका, ठीक है। उसको ब्लेंड करेंगे। फिर मैं क्या कर रही हूँ, हमने एक अलग से ब्लेंड ब्लश ब्रश लिया है, फ्लैट ब्रश है, उसको मैं अपने आउटर वी पे इस तरीके से कर रही हूँ, जैसे कि लाइनर लगाते हैं ना एक विंग वाला, वैसे ही विंग निकाल रही हूँ मैं सिर्फ उसी के साथ। मैंने कोई आई शेडो वगैरह कुछ नहीं लिया है, हल्का सा बस काजल से ही हम थोड़ा सा विंग निकाल देंगे। फिर मैं नीचे भी अपने वाटर लाइन पे भी काजल लगा लूँगी, अंडर वाटर लाइन पे भी, और उसके बाद मैं इसको ब्लेंड कर दूँगी। और ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करनी है आपको, ठीक है। और आप देख सकते हो काजल मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, ये एक स्वैप में बहुत जेड ब्लैक कलर देता है। ब्लेंडिंग में आपको करेंगे, जैसे आपने नीचे जो काजल लगाया है ना वैसे ही आप ऊपर की साइड भी ले जाएंगे, विंग बनाएंगे इसका, ठीक है। आप देख रहे हो ना मेरा वीडियो देखिए, आप जो मैं कर रही हूँ वो चीज़ देखिए। आपको साइड से क्या करना है, विंग निकालना है। विंग बहुत मोटा मत कर लीजिएगा अपना काजल, अगर आप करना चाहते तो कर लीजिएगा, मैंने नहीं किया है यहाँ पर। फिर हम यहाँ पे जो ऊपर हमने कलर लिया था ना, ये पर्पल वाला कलर जो मैजेंटा कलर है शायद, वो लिया है, और अच्छे से स्मच कर देंगे नीचे। फिर मैं यहाँ पे मस्कारा लगा रही हूँ, तो मस्कारा के लिए मैंने बेला वॉस्टा का ये कर्ल एंड स्वॉल वाला मस्कारा लिया है और इसको मैं अच्छे से विगल करते हुए लगा लूँगी। और जस्ट अभी आप एक मैजिक देखेंगे, जी हाँ गाइस, ये मैजिकल मस्कारा है जो कि आप अभी देखेंगे। रिव्यू मैंने कर दिया है इस मस्कारे का, आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, अभी मैंने दोनों तरफ लगा के मैं इसमें जो आपको एक मैजिक दिखाऊंगी, इसका जो है अमेजिंग अमेजिंग मस्कारा है गाइस। बहुत ही कम प्राइस में आप लोगों को बहुत अच्छा अच्छा मस्कारा मिल रहा है। तो प्लीज़ अगर आप लोगों ने नहीं लिया ना तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस मस्कारे को। लिंक तो मैंने सारे प्रोडक्ट के नीचे दे रखे हैं आप लोगों को, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब मैं अच्छे से कर्ल कर लूँगी अपने लैशेज़ को, और देखिए गाइस अमेजिंग। अगर आप लैशेज़ नहीं लगा रहे हो तो भी आप इसका लुक देख सकते हो। मैं अभी पास से भी आपको दिखाऊंगी कि क्या लुक आ रहा है। तो ये देखिए गाइस, मैंने सिर्फ मस्कारा लगाया है और लैश को कर्ल किया है, और आप लुक देख रहे हो ना, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे मैंने फेक लैशेज़ लगाए हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इस कलर को पिक कर रही हूँ, मतलब ब्राउन्जर करने जा रही हूँ, तो इसके लिए मैंने ये ब्राउन्जर लिया है। इसके बाद मैं अच्छे से ब्रॉन्ज कर लूँगी अपने फेस को, क्योंकि आप सबको पता है मेरा फेस थोड़ा सा चब्बी सा है थोड़ा सा, और मोटा मोटा फेस है उसको मैं अच्छे से कॉन्टोर कर लूँगी, क्योंकि यार वैलेंटाइंस डे है तो फेस को थोड़ा सा ट्रिम श्रिम तो करना पड़ेगा ना, बनाएंगे अगर वैसे नहीं है तो कोई नहीं, हम बना के कर लेंगे। अब मैं ब्लश लगा रही हूँ तो ब्लश के लिए मैंने इस कलर को पिक किया हुआ है और ये ब्लश हम लगा लेंगे स्माइल करते हुए। स्माइल करते हुए ब्लश को लगाते हो ना तो बहुत ईजीली बहुत अच्छे से लग जाता है, पता लग जाता है कि आपको लगाना कहाँ पे है। तो बस मैंने यहाँ पे ब्लश भी लगा लिया है अच्छे से और थोड़ा सा नोज़ पे भी लगाया है, नोज़ पिंकी पिंकी सी अच्छी लगेगी। अच्छा, अब मैं हाइलाइटर को पिक कर रही हूँ तो हाइलाइटर मैंने यहाँ पे आज ये वाइट वाला लगाया है, जो थोड़ा सा ये जो सिल्वर सा है ना, ये लगाया है मैंने। और आप फेस पे ग्लो देख सकते हो। अभी क्या है कि थोड़ा ग्लो तो चाहिए ना फेस पे, अगर आप अपने हस्बैंड के साथ जा रही हो या फिर बॉयफ्रेंड या फिर किसी फ्रेंड के साथ भी अगर आप जा रहे हो तो फेस पे ग्लो तो अच्छा लगता ही है ना गर्ल्स की हमेशा। अच्छा, अब मेरा पूरा ये हाइलाइटर लग गया है। इसके बाद मैं यहाँ पे लगाने वाली हूँ मेकअप फिक्सर। इसके लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ये इनसाइट का मेकअप फिक्सर है, अमेजिंग। आप फेस पे भी देखना, जैसे ही मैं इसको स्प्रे कर रही हूँ और आप मेरे फेस पे ये देखो एकदम ग्लो ग्लो देखिए गाइस, अमेजिंग, ठीक है। अच्छा, अब मैं लिपस्टिक लगा रही हूँ तो लिपस्टिक के लिए मैंने ये ली है एन वाई बे की प्राइमर प्लस मैट लिपस्टिक है और इसका कलर आप देख रहे हो, कलर बिल्कुल जस्ट मैंने अपने जो मैंने टॉप ले रखा है बिल्कुल वैसा ही मैंने मैच करता हुआ ये लिपस्टिक लगाया है। और गाइस इसका कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है इस लिपस्टिक का, अमेजिंग कलर है, अमेजिंग, ठीक है। तो मैंने बोला कि अच्छा क्या होता है कि जब आप आ, अपना मेक आई मेकअप जो है वो लाइट रख रहे हो तो आपको लिप्स अपने बोल्ड रखने चाहिए, और अगर आपका जो आई मेकअप है वो बोल्ड है तो आपको अपने लिप्स थोड़े से लाइट रखने चाहिए। तो मेरा आई मेकअप थोड़ा सा लाइट है इसलिए मैंने लिपस्टिक को बोल्ड कर दिया है, ठीक है। मेकअप लुक हो चुका है कंप्लीट और आप देख ही सकते हो लुक कैसा लग रहा है। सिंपल मेकअप लुक है, ईजी है। तो ये है फाइनल लुक गाइस। अच्छा ये चीज़ मैं बता दूं आप लोगों को, ये जो आप मेरे नेक में देख रहे हो ना, ये जो पीस देख रहे हो आप नेकलेस टाइप का, ये गाइस मेरा मैंने मीशो से मंगवाया था। तो ये टॉप भी मेरा मीशो का है, ये इयरिंग्स भी मेरे मीशो के हैं, ये नेल्स भी मेरे मीशो के हैं। जी हाँ गाइस, पूरा लुक जो आज मैंने क्रिएट किया है वो मीशो का लुक क्रिएट किया है। मीशो के कपड़े हैं, मीशो की ज्वेलरी है, मीशो की ही ये आप जो देख रहे हो इयरिंग्स वगैरह सब कुछ मीशो का है गाइस। तो आप बोल सकते हो ये मीशो मेकअप लुक भी है। तो कैसा लगा आप लोगों को आज का ये मेकअप लुक, कैसा लग रहा है और मैं कैसी लग रही हूँ इस मेकअप लुक में, प्लीज़ मुझे कमेंट डाउन ज़रूर कीजिएगा। मैं वेट करूँगी आपके कमेंट का कि आप लोगों को ये कैसा लगा मेकअप लुक, और मुझे बताइएगा कि आप लोग वैलेंटाइंस डे किसके साथ सेलिब्रेट कर रहे हो, बॉयफ्रेंड के साथ या फ्रेंड के साथ या फिर हस्बैंड के साथ, कैसे कर रहे हो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं वेट करूँगी। अच्छा, आप लोगों को ये लुक I hope अच्छा लगा हो और ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो बेल आइकन आप लोगों को दिख रहा है उसको क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, ठीक है। वीडियो को कर दीजिएगा शेयर अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। और गाइस आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे मैंने रील्स भी बनाए हैं जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किए हैं इस वीडियो में, तो I hope आप लोगों को अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा।
तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.